Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर चौदह, जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है हिंदी विषय से और इसमें हम फिर से एक बार कविता दीवानों की हस्ती को आगे समझेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। प्यारे बच्चों, आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत के पाठों पर आधारित इन कार्यपत्रकों के माध्यम से आपसे विभिन्न पाठों पर चर्चा की जा रही है। आइए इसी क्रम में आज दीवानों की हस्ती कविता की कुछ पंक्तियों पर चर्चा करते हैं। तो जैसा आपको याद है ना कि हमने पिछली बार भी इसकी कुछ पंक्तियाँ समझी थी और उस पर चर्चा की थी, आज उससे आगे समझेंगे। तो चलिए देखते हैं आखिर कौन सी हैं वो पंक्तियाँ। किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले। जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। दो बात कही दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए। छक्कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। फिर से एक बार समझें, किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले। जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। दो बात कही दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए। छक्कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। कुछ बात तो आपको यहाँ पर भी समझ में आई होगी, फिर भी हम इसका भावार्थ समझते हैं। तो देखिए, इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहना चाहते हैं कि हम किस दिशा में जा रहे हैं ये हमसे मत पूछो, अर्थात हमारी मंजिल मत पूछो, हमारा ध्येय बस चलते जाना है, यानी हमारा उद्देश्य बस चलते जाना है। इस यात्रा में संसार में जो कुछ हमें मिला वह हमने लिया और इसके साथ हमसे जो मदद हुई, जो भी हमसे दिया गया, जो हमसे मदद हुई वो हमने की। फिर दूसरा जो पंक्तियां हैं, जो दूसरा आपका स्टेंजा है, उसके बारे में अब हम समझेंगे। इन पंक्तियों में कवि कहना चाह रहे हैं कि इस यात्रा में हमने अपने अनुभवों के साथ साथ लोगों के अनुभव भी साझा किए, यानी कुछ अपने अनुभव लोगों को बताए और लोगों से उनके अनुभव सुने, कुछ बातों की खुशियां मनाई और कुछ दुखों को सहा भी। हमने इस यात्रा में जिस प्रकार के भी दुख या सुख मिले हमें, उन दोनों को ही हमने एक भाव से स्वीकार किया। हमने ये नहीं कहा कि सुख है तो बहुत अच्छे से उसको स्वीकार किया और दुख को हमने स्वीकार नहीं करा, तो उसको हमने दोनों को एक भाव से स्वीकार किया। फिर कुछ अपरिचित शब्द इसमें आए, जैसे जग। जग का मतलब वो पानी वाला तो होता है, लेकिन इस जग का मतलब है संसार, और छक्कर मतलब मन भर या जी भर। जैसे हमने बोलते हैं ना, आज हमने छक कर लस्सी पी है या छक कर छाछ पी है, मतलब बहुत मन भर के और बहुत जी भर के कोई काम करना।
तो चलिए अब हम चलते हैं प्रश्नोत्तर पर। तो पहला प्रश्न है कि कवि अपने जाने की दिशा या मंजिल के बारे में पूछने से मना क्यों कर रहे हैं? तो देखो, इसका उत्तर ये हो सकता है कि कवि अपने जाने की दिशा या मंजिल के बारे में पूछने से मना इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनकी कोई निश्चित मंजिल नहीं है। वो तो बस चलते रहते हैं क्योंकि यही उनका स्वभाव है। फिर उसके बाद है कि जग से कवि को क्या मिला? जग से कवि ने बहुत कुछ ज्ञान प्राप्त किया, कुछ सीख ली है, यानी जो भी उनको सीखने को मिला, कुछ ज्ञान मिला, वो उनको, उन्होंने जग से उनको मिला और वो उन्होंने सीखा। फिर तीसरा प्रश्न है कि दो बात कहने या सुनने से कवि का क्या आशय है? कवि का आशय है कि वे जहाँ कहीं भी पहुँचे वहाँ के लोगों से खुशी खुशी मिले, उनसे बातचीत की, अपना सुख दुख बांटा और उनके मन की बात कही, उनके मन की बात, अपने मन की बात कही, अपना सुख दुख बांटा और उनकी मन की बात भी सुनी। फिर चौथा प्रश्न है कि कवि ने सुख और दुख को छक कर पीने की बात क्यों कही? देखिए, कवि ने ऐसा इसलिए कहा है कि जो दुख सुख के समय भावनाएँ जगी, उनको एक दूसरे के साथ बांटा, जिससे व्यक्ति का मन हल्का हो जाता है। जो सुख दुख के भाव हैं एक समान गमों से पिए चले और आगे बढ़े चले, यानी कि कहने का मतलब है कि उसको हमने एक तरीके से ही उसको लिया, चाहे वो सुख हो चाहे वो दुख हो। ठीक है, इस तरीके से कवि ने सुख और दुख दोनों को छक्कर पीने की बात कही है। फिर इसके बाद है प्रश्न नंबर पांच, सुख और दुख को एक भाव से कैसे स्वीकार किया जा सकता है? तो देखिए, सुख दुख को एक समान इसलिए कहा है क्योंकि लेखक दोनों को एक रूप से अमृत के समान लोगों के साथ साझा करते हैं, यानी चाहे वो सुख हो चाहे वो दुख हो, एक ही भाव रहेगा। ये नहीं कि दुख आने पर विचलित हो गए और सुख आने पर बहुत खुश हो गए। तो इसलिए चाहे सुख हो दुख हो, उनको एक समान उन्होंने इसलिए कहा, एक भाव से इसलिए स्वीकार किया जा सकता है क्योंकि जो है वो दोनों ही एक ही हैं, यानी एक चीज के दो पहलू हैं। और इसके बाद एक गतिविधि, उपर्युक्त पंक्तियों में आपको कौन सी बात सबसे ज्यादा अच्छी लगी और क्यों? अनुच्छेद के रूप में अपने विचार लिखिए। यानी जो हमने ऊपर पंक्तियां समझी हैं उनमें से कौन सी पंक्तियां आपको अच्छी लगी और क्यों, ये भी लिखना है। देखिए, जो मेरा मानना है, उपर्युक्त गद्यांश में नीचे लिखी पंक्तियां मुझे ज़्यादा अच्छी लगी। कौन सी? जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। यानी क्या मतलब इसका कि कवि कहते हैं वो संसार से कुछ ज्ञान लेकर और कुछ अपने पास से देकर जा रहे हैं। इससे कवि की धारणा स्पष्ट होती है कि जिससे जो अच्छी बात मिले उसे ग्रहण करना चाहिए। ये हमारे जीवन में भी होना चाहिए बच्चों, आपके जीवन में भी होना चाहिए। और यदि हमारे पास कुछ ऐसा है जो हम किसी को सिखा सकें तो अवश्य वो साझा करना चाहिए और दूसरों की अच्छी बातें हमें खुद से सीखनी चाहिए। तो टेलीग्राम ऐप पर भी हमने अपना चैनल loveneesh sirkiclass बनाया है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
उस चैनल से आप जुड़ें, वहाँ पर इस वीडियो का लिंक और अन्य दूसरी इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक आपको एक साथ मिल जाएगा। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को खूब लाइक दीजिए। आप देख रहे हैं तो लाइक का बटन दबाएं, नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें और शेयर करें और जल्दी से जल्दी अपने ही इस चैनल loveneesh sirkiclass के सब्सक्राइबर्स को और ज़्यादा बढ़ा दीजिए। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।